वाइट लाइट रे जब प्रिज्म से होकर गुजरती है तो वो सात डिफरेंट कलर्स में बढ़ जाती है। लेकिन अगर हम लोग इन सातों कलर्स को रिकम्बाइन कर दें, वापस से मिला दें तो क्या ये वाइट लाइट रे प्रोड्यूस करेंगी? इसी बात को कंफर्म करने के लिए न्यूटन ने एक छोटा सा एक्सपेरिमेंट किया था और उसी एक्सपेरिमेंट के बारे में अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं। न्यूटन ने एक्सपेरिमेंट के लिए कलर डिस्क का इस्तेमाल किया था जो कि कुछ ऐसा दिखता था। उसने कलर डिस्क की मदद से सातों कलर्स को रिकम्बाइन कर दिया, उसको वापस से मिला दिया और ये प्रूव किया कि जब सातों कलर्स आपस में मिलेंगी तो वाइट लाइट प्रोड्यूस होगा। इसके लिए उसने एक सर्कुलर कार्डबोर्ड का डिस्क लिया और उसको सात भागों में बांट दिया और उन सातों भागों में सातों कलर्स भर दिए। और वो सात कलर्स कौन कौन से थे? V I B G Y O R यानी कि VIBGYOR. V for violet, I for indigo, B for blue, G for green, Y for yellow, O for orange and R for red. इतना करने के बाद न्यूटन ने इस डिस्क को बहुत तेजी से घुमाया, बहुत ही हाई स्पीड पर। उसके बाद ये जो सातों कलर्स था ना, वो कंबाइन होकर व्हाइट कलर का दिखने लगा। और इस तरह से न्यूटन ने अपने कलर डिस्क की मदद से ये प्रूफ कर दिया कि सातों कलर्स के रिकॉम्बिनेशन से व्हाइट कलर प्रोड्यूस होता है। आप चाहे तो इस एक्टिविटी को खुद से करके सातों कलर्स को रिकम्बाइन कर सकते हैं और देख सकते हैं कि व्हाइट कलर प्रोड्यूस होता है या नहीं। इसके लिए बस आपको ये कलर डिस्क बनाना होगा और इसको तेज़ी से घुमाने के लिए आप एक डीसी मोटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। न्यूटन ने अपने कलर डिस्क को जब बहुत तेज़ी से घुमाया था तो उसे सातों कलर्स मिलकर व्हाइट कलर के दिखाई दे रहे थे, लेकिन एक्चुअल में तो सातों कलर्स नहीं मिले थे। ऐसा इसीलिए हुआ था क्योंकि सातों कलर्स एक साथ एक ही जगह पर न्यूटन को दिखाई दे रहे थे। अब इसका क्या मतलब है, इसी बात को समझने के लिए हम लोग एक छोटा सा एक्टिविटी कर सकते हैं। इस एक्टिविटी को करने के लिए आपको एक कार्डबोर्ड चाहिए जिसका साइज 12 सेंटीमीटर इंटू बारह सेंटीमीटर या इसके आसपास होना चाहिए। अब इस कार्डबोर्ड के एक साइड में आपको कबूतर का फोटो बना देना है और एक साइड में पिंजरे का फोटो बना देना है। ध्यान रहे कि कबूतर का फोटो पिंजरे से छोटा होना चाहिए। अब इस कार्डबोर्ड को रस्सी की मदद से ऊपर लटका दीजिए। इतना करने के बाद आपको कार्डबोर्ड को धीरे से घुमाना है। जब आप इसको धीरे से घुमाएंगे तो आपको एक बार कबूतर दिखेगा, एक बार पिंजरा दिखेगा, फिर एक बार कबूतर दिखेगा, फिर एक बार पिंजरा दिखेगा। लेकिन जैसे आप कार्डबोर्ड को बहुत तेजी से घुमाएंगे आपको लगेगा कबूतर पिंजरे के अंदर चले गया है। ऐसा इसीलिए होगा क्योंकि कबूतर का फोटो और पिंजरे का फोटो आपको एक ही समय में एक ही जगह पर एक ही बार में दिखाई देने लगेगा। इसका रीज़न है परसिस्टेंस ऑफ विजन। अब ये परसिस्टेंस ऑफ विजन क्या है, चलिए इसको समझ लेते हैं। हम जानते हैं कि हमारी आंखों के सामने जो भी ऑब्जेक्ट होता है उसका इमेज हमारे रेटिना पर बनता है। हमारे आई का ये वाला जो पोर्शन है ना, इसी को रेटिना कहते हैं। और ये इमेज उल्टा बनता है लेकिन हमारा दिमाग इसको सीधा कर देता है। जब हमारे रेटिना पर किसी ऑब्जेक्ट का इमेज बनता है तो वो हमारे रेटिना पर एक सेकंड के सोलहवें भाग से लेकर एक सेकंड के बीसवें भाग तक रहता है। इसी चीज़ को परसिस्टेंस ऑफ विजन कहा जाता है। हमारी आंखों के सामने अगर एक और ऑब्जेक्ट को इसी टाइम पीरियड के बीच में ला दिया जाता है तो ये नया ऑब्जेक्ट और वो पुराना ऑब्जेक्ट एक साथ ओवरलैप कर जाते हैं। दोनों ऑब्जेक्ट हमें एक साथ दिखाई देने लगते हैं। बिल्कुल यही हुआ था जब हमने कार्डबोर्ड को बहुत तेज़ी से घुमाया था। कबूतर का इमेज और पिंजरे का इमेज हमें एक साथ दिखाई दे रहा था और हमें ऐसा लग रहा था जैसे कि कबूतर पिंजरे के अंदर घुसा हुआ है। एक क्वेश्चन है जो कि कभी न कभी आपके दिमाग में जरूर आया होगा, Why do we use red colour light for the danger signal? खतरे के निशान के रूप में हम लोग लाल कलर के ही लाइट का इस्तेमाल क्यों करते हैं, किसी और कलर का इस्तेमाल क्यों नहीं करते हैं? इसका रीज़न पता करने के लिए हमें प्रिज्म के पास जाना होगा। जब वाइट लाइट रे प्रिज्म से होकर गुजरती है तो ये सात डिफरेंट कलर्स में बढ़ जाती है और अगर आप ध्यान से देखेंगे तो सबसे कम डेविएशन होता है रेड कलर का और सबसे ज़्यादा डेविएशन होता है वायलेट कलर का। रेड लाइट सबसे कम बेंड होता है क्योंकि इसका वेव लेंथ सबसे अधिक होता है। अगर हम लोग लाइट का ग्राफ खींचना चाहें तो ये कुछ इस तरीके से खींचा जाता है और इसके दोनों पीक पॉइंट के बीच के डिस्टेंस को ही वेव लेंथ कहते हैं। अगर इस ग्राफ को रेड कलर के लाइट का ग्राफ मान लें तो वायलेट कलर के लाइट का ग्राफ कुछ ऐसा होगा, इसका वेव लेंथ बहुत कम होगा, इसके दोनों पीक्स के बीच का डिस्टेंस बहुत कम होगा। रेड कलर के लाइट का वेवलेंथ सबसे अधिक होने के कारण इसका स्कैटरिंग सबसे कम होता है और रेड लाइट का ऑब्जर्वर के पास पहुंचने का बहुत ज़्यादा प्रोबेबिलिटी रहता है। खतरे के निशान के रूप में अगर रेड कलर के लाइट की जगह पर किसी और कलर के लाइट का इस्तेमाल किया जाता तो उसका स्कैटरिंग हो जाता, मतलब इस मीडियम को क्रॉस करते वक्त ना वो कई बार अपना रास्ता बदल देता और जहां तक उसको पहुंचना चाहिए वहां तक नहीं पहुंच पाता। लेकिन रेड लाइट के साथ ऐसा नहीं होता है, इसका स्कैटरिंग सबसे कम होता है, ये अपने रास्ता को उतना नहीं बदलता है और जहां तक इसको पहुंचना चाहिए वहां तक पहुंच जाता है और कोई बड़ा हादसा होने से बच जाता है। यही रीज़न है कि हर जगह खतरे के निशान के रूप में रेड कलर के लाइट का ही इस्तेमाल किया जाता है।